हाइ फ्रेंड्स स्वागत है आप लोगों का जारखन एज़केशन हब के इस यूट्यूब चैनल पे महुर तेश और आज हम लोग जारखन के जन्जातियों का क्लास जो वो करने वाले हैं यानि जार्कन के जंजातियों के बारे में जाने वाले हैं ये जार्कन के जंजातियों का सात्वा क्लास है यानि इसके पहले 6 क्लास हम लोग already कर चुके हैं उन 6 क्लास में हम लोग जार्कन के 12 जंजातियों के बारे में देख चुके हैं तो आपने अगर उस class को नहीं देखा है, तो आप please जाके उस class को भी देख लें, ताकि उन 12 जन्जातियों के बारे में भी आप जान सकें। इस class की बात करेंगे, तो इस class में हम लोग जहालकन के जन्जातियों के बारे में बहुती detail में जानते हैं। मैंने आपको बताया है जारकन में वर्तमान में कुल 32 परकार के जंजाति जो है वो पाई जाती है और हमें इन 32 परकार के जंजातियों के बारे में ही जानना है एक क्लास में हम लोग जारकन के दो जंजातियों के बारे में जानते हैं कितने एक क्लास में हम लोग जारकन के दो जंजातियों के बारे में जानते हैं यानि आज के क्लास की बात करेंगे तो आज के क्लास में हम लोग जारकन के दो जंजातियों के बारे में जानेंगे और इसके पहले भी हम लोग 6 class किये हैं यानि जारकन के 12 जंजाति के बारे हम लोग देख चुके हैं तो चलिए class को सुरू करते हैं और देखते हैं जारकन के 12 जंजातियों के बारे में इस class के pdf की बात करेंगे तो pdf आपको कहाँ पे मिलेगा इस class का जो pdf है वो आपको हमारे telegram channel पे मिल जाएगा telegram channel पे आप लोगों को सभी classes के pdf एक साथ मिल जाएगे साथ सभी classes के notifications, details, updates तभी चीज़े आपको telegram पे मिल जाएगा तो आप अभी जाके हमारे telegram channel को join कर लेगे अब बात करेंगे जारकन के जंजातियों की तो आप ये मेरे पीछे देख पा रहे हैं ये जारकन के 32 जंजाति है मैंने आपको बताई है कि ये जारकन के 32 जंजाति है और इन्ही 32 जंजातियों के बारे में आमें पढ़ना है इन में से 12 जंजाति के बारे में हम लोग already जिरेग देख चुके हैं और आज जो हम लोग जारकन के दो और जंजातियों के बारे में देखने वाले ह जनजातियों की बात करेंगे तो मैंने आपको बहुत बार बताया है कि जारकन में कुल 32 फरकार की जनजाति जह वो पाई जाती है और इनही 32 परकार की ज़टी के बारे में हमें पड़ना है, जिन में से 8 जॉयवो आदिम ज़टी है, और 24 जॉयवो अनुसूचित ज़टी है. 8 अदिम और 24 अनुसूचित, ठीक है. उसके बाद हम लोग क्या देखे थे, उसके बाद हम लोग देख चुके हैं, कि जार्कन का जब निर्मान किया गय था, उस समय जार्कन में 30 जंजाती थी, कितने 30, यानि 30 ट्राइब गय थी जब जार्कन का फॉर्मेशन किया गय था, जार्कन की स्थापना की गय थी, जार्कन की स्थापना कब की गय थी, तो 15 नवंबर 2000 में, यानि 15 नवंबर 2000 में जार् जारकन में टोटल तीसी जंजाती थी, तीसी ट्राइव यहां पे रहती थी, जारकन के निर्मान के बाद दो जंजातियों को सामिल किया गया है, अभी बरतमान में 32 जंजाती है, जारकन निर्मान के बाद दो जंजातियों को सामिल किया गया है, तो इन दो जंजातियों को साम आर्टिकल 342 के तहट इन जंजातियों को सामिल जहारकन में किया गया है। इन में से एक जंजाती कवर जंजाती है और दूसरी जो है वो कोल जंजाती है। तो 31 भी जंजाती के बात करेंगे कवर और 32 भी जंजाती कोल। अब यहां से question जैवो जार्कन के एक्जामों में देखने को मिलता है। पूछ जाता है कि जार्कन की 31 जंजाती कौन सी है? कवर जार्कन की 32 जंजाती कौन सी है? तो कोल. इस चीज़ को आप लोग याद रखिए. आगे देखते हैं, आज हम लोग पहरिया जंजाती के बारे में जानने वाले हैं। प्रजातिय समू की बात करेंगे तो प्रोटो अस्ट्रोलर्ड इनका प्रजातिय समू है और जाला किसे का जाता है तो इस जंजाती में जाला जो है एक जोपड़ी नुमा घर होता है उसे जाला कहते हैं बदु मुल बदु मुल को डाली कहते हैं अब बदु मुल क्या होता है मैंने आपको बहुत बार बताया है एक बार फिर से बताता हूँ कि साधी के वक्त जब लड़की की फैमिली के द्वारा लड़के की फैमिली को जो दहेज दिया जाता है उसे बधुमिल कहा जाता है यानि दहेज को बधुमिल कहा जाता है आज के समय में हम लोग से दहेज कहत जाता है उसी दहेज को पहरिय जंजाती के लोग डाली कहते हैं अब अलग अलग जंजाती में अलग-अलग सब्द आपको देखने को मिलेंगे किसी में डाबली किसी में पोटे किसी में पॉण तो ये अलग-अलग जंजाती के लोग अलग-अलग नाम से जानते हैं अब इस चीज को आप लोगों को डाइरेक्ट याद रखना है इसमें समझने वाली कुछ चीज नहीं है याद रखना है कि पहरिय जंजाती में वदु मुल्य को डाली कहा जाता है क्योंकि एक्जाम में स साशन कहते हैं ठीक है तो गर तो आपको याद ही रही जाए करेंगे शाषन एसे भी जहां रहते ह traffic operate में detail को नुद्ल के बादanı के लिए अचि.. न roz jump के लातेहार ए गडवा, हजारीबाग, इन सब छेत्र में इनका भगोलिक बिस्तार यानि पालामु परमंडल और हजारीबाग, हम लोग कह सकते हैं गडवा, पलामु और लातेहार, ये पालामु परमंडल में आते हैं, तो पालामु परमंडल और हजारीबाग में इनका जो यह सरवादिक ज यानि 80-90% जनजातियों के प्रमुख देवदा सिंग बोंगा ही होते हैं। जनजातिये लोग ज़्यादा तर सिंग बोंगा की ही पुजा करते हैं। मुआ पुजा क्या होता है मुआ पुजा, तो मुआ पुजा में पूर्वजों की पूजा की जाती है। जो भी पूरवज हैं, जिनकी मृत्तु हो गई है, उनको याद किया जाता है और उनकी पुजा की जाती है, मुआ पुजा में, पुरोहित यानि पंडित थाकूर हम लोग कहते हैं, पुजारी कहते हैं, पंडित कहते हैं, पुरोहित कहते हैं, उसको बेगा कहते हैं, क्या कहते तो बेगा कहते हैं, मुआ पुजा में पूर्बजो की पुजा होती है, और प्रमुख देवदा जो इनके सिंग बोंगा है, धार्मिक इस्तल को डिवार्थान कहते हैं, जैसे मंदिर, हम लोग अभी क्या कहते हैं, मंदिर, चर्च, गिर्जाघर, तो उसी तरीके से जो इनका धार्मिक इस्तल होता है, जहां पर ये लोग पूजा करते हैं, उसे दिवार्थान कहते हैं, धार्मिक प्रधान को टियूरी, यानि जो पूजा करता है, जो पूजा करता है, उस तो टियूरी कहते हैं, धार्मिक प्रधान, पंडितों में भी एक प्रधान होता है, पुजा लेते कि दस पुजारी हैं, उन दस पुजारी में से एक कोई एक क्या होगा, लीडर होगा, उसी लीडर को टियूरी कहते हैं, धार्मिक प्रधान टियूरी, जाती पंचायत को क्या कहते हैं, तो भेयारी या फिर जाती या फिर गोट, अब जाती पंचायत क्या होता है, देख पूल एक जाती का ही वहाँ पर पंचायत होता है, एक जाती का ही पंचायत होता है, तो पहरियाव में जाती पंचायत को भेयारी या फिर जाती या फिर गोठ कहते हैं, अब पंचायत और जाती पंचायत को अब लोग कैसे समझेंगे, तो पंचायत सभी लोगों के लिए होता लेकिन जाती पंचायद जो है, किसी खास जाती के लिए ही किया जाता है, एक्जांपल में आपको समझ रहा है, तो चलिए मान लेते हैं, कि पहरियर Zता ही कि A जो है जाती है, ay के b जाती है, तो A की जाती पंचायत है उसे गोठ कहेंगे और A की जाती जो पंचायत है गोठ में उससे A की जो जूड़ी समझ्याएं हैं उसी जाती की समझ्याएं वहाँ पे समधन की जाएगी ठीक है तो उसे कहते हैं जाती पंचायत कारा भ्यारी क्या होता है तो 8 से 10 गाउं से मिलकर बना हुआ एक पंचायत को कारा भ्यारी कहते हैं कारा भ्यारी 8 से 10 गाउं से मिलकर एक पंचायत बना जाता है उसे कारा भ्यारी कहते हैं ग्राम परधान को मुख्या कहते हैं या फिर महातो कहते हैं मैंने आपको बहुत बार पढ़ाया है, अलग-अलग जनजाती के बारे में भी बताया है, किसी में मातो कहते हैं, किसी में मातो कहते हैं, किसी में मांजी कहते हैं, किसी में बड़ा मुखिया कहते हैं, तो पहरिय जनजाती में मुखिया का जाता है, मुखिया और मुखिया जी मुखिया जी के जो सहायक है उसे खतो या फिर कहतो कहते हैं और पहरिया जंजाती की जो वन्स है वो मात्री सतात्मक है मात्री सतात्मक यानि मा से उनकी पहचान होती है अगर हमारी जंजाती की बात करेंगे, हमारे समाज की बात करेंगे, तो हमारा समाज है वो पित्री सतात्मक है, यानि हमारी पैचान पिता से होती है, लेकिन पहरिय जंजाती के लोगों की जो समाज है, जो समुधाय है, वो मात्री सतात्मक है, ठीक है? इस जंजाती में हे विभा को आयोज़न कियाता है घर के लोगों के द्वारा विभा का आयोज़न यह हो किया जाता है कौनसी जंजप करेंगे तो जार्कन में चौधी सरवाधिक पाए सरवादिक पाई जाने वाली संथाल, दूसरी उराउं और तीसरी मुंडा, जारकन में तीसरी सरवादिक पाई जाने वाले जंजाती, कौनसी है, तो मुंडा, जंजातियों में इनका कुल परतिसत जो है वो लगभग 15%, जो भी जंजाती जारकन में पाई जाती है, उनमें इन मुन्डा सब्द का अर्थ क्या होता है ? मुन्डा सब्द का अर्थ राजनितिक प्रामुख यानि मुंडा सब्द का अर्थ है गाउं का राजनितिक प्रमुख व्यक्ति मुंडा सब्द का अर्थ है मुंडा सब्द का अर्थ होता है विशिष्ट व्यक्ति और विशिष्ट का अर्थ होता है गाउं का राजनितिक प्रमुख व्यक्ति है अगर मुंडा जंजाती की बात करेंगे तो इनका प्रजातिय समू क्या है प्रोटो ऑस्ट्रोलोईड ठीक है प्रोटो ऑस्ट्रोलोईड इनका प्रजातिय समू है ये स्वैंग को होडो को कहते हैं होडो को मुंडा जंजाती की लोग स्वैंग को होडो को कहते हैं क्या कहते ह को ठीक है इनका भासा कौणसा है होडो भासा यह बोलते है मुंडजंजाति के लोग होडो भासा बोलते हैं कौन सी भासा बोलते है strips अब देखिए भोगलिक विस्थार की बात करेंगे तो मुंड़ जंजाती यहां की जंजाती नहीं है, जारकन में यह पाये जाने वाली जंजाती नहीं थी, अब कई-कई बिद्वानों के द्वारा अलग-अलग चिजे बताई जाती है, किसी के द्वारा यह बोला जाता है कि मुंड़ जंजाती जारकन के दक्षिन पूर्व से आई है यानि सिंग भूम के शेतर से आई है किसी के द्वारा ये बोले जाता है कि मुंडा जंजाती जार्कन के दच्छिन पस्चिम से आई है यानि सिम्डेंगा से होके आई है किसी का बोले जाता है कि मुंडा जंजाती तिबबत की जंजाती है ये तिबबत से जार्कन में तो अलग अलग बिद्वानों के द्वारा अलग अलग तर्क जो है वो दिये जाते हैं। लेकिन अभी अगर वर्तमान की भागोली किस्तिती की बात करेंगे इनकी तो वर्तमान में केवल जार्खन में ही ये जंजाती पाई जाती है। मुंडा जंजाती की बात करेंगे, मुंडा जंजाती वर्तमान में केवल जार्कन में ही पाई जाती है और जार्कन में भी ये राची, सीमडेंगा, सिंगभूम, गुमला, सरायकेला, खरसबा इन छेतरों में पाई जाती है तो मेंली मुंडा जंजाती इन छेत्रों में पाई जाती है वर्तमान में पहले कहाँ पे थी ये अलग-अलग वीदिवान अलग-अलग तरक दिये हैं लेकिन वर्तमान की बात करेंगे तो ये राची, सिम्डेंगा, सिंग्भूं, गुमला, सरायकेला, करसभा इन सब जिलों में पाई जाती है और ये जंजाती केवल जारकन में ही पाई जानी वाली जंजाती है तो ये जंजाती केवल जारकन में ही पाई जाती है खूट कट्टी किसे कहते हैं तो मुंडाओं के द्वारा निरिमित भूमी को मुंडाओं के द्वारा जिस भूमी का निर्मान किया जाता है उसे खूट कट्टी कहते हैं अब आप ये सोच रहे होंगे कि भूमी का निर्मान मुंडाओं के द्वारा कैसे किया जाएगा भूमी का निर्मान तो अल्रेटी प्रिदिमी में भूमी है यह है जंगल को साप किया जाता है, पेड़ पौधे को काट कर एक भूमी का आकार दिये जाता है, तो उस भूमी को खूट कटी कहते हैं, तो मुंडाओं के द्वारा जंगल को काट कर एक समतल भूमी बनाई जाती है, उसको कहते हैं खूट कटी, क्या कहते हैं खूट कटी, ठीक है? अब इनके सामाजिक व्यवस्ता की बात करेंगे तो मुंडा जंजाती को 6 भागों में बाटा गया है। यानि वर और वदू दोनों का एक ही गोत्र होगा तो बिभा नहीं होगा। एक ही गोत्र में बिभा नहीं किया जाता है। प्रचलन जो है वो आयोजित विभा का ही है। विभा को अरंडी कहते हैं। क्या कहते हैं मुंडा जंजाती में बिभा को अरंडी और बिदभा विभा को सगाई कहते हैं। तो यह तो आपको यादी रहेगा वधु मुल को गोनोंग टाका क्या कहते हैं। वधु मुल जो होता है उसे गोनोंग टाका कहते हैं। ठीक है। चलिए। गोनोंग टाका कहते हैं। और ग्राम परधान जो होते हैं उसे मुंडा कहते हैं। ग्राम पंचाइद को हाथू होशे हाथू मुन्दा तो इसमें क्या कहते हैं मुंडा करम पंचाइद को हाथू कहते हैं हाथू मुंडाक है मुंडा, ठीक है, हातु मुंडा जो है, वो कई गाओं के प्रधान होते हैं, अगर मुंडा के बात करेंगे, तो मुंडा एक पटिकुलर गाओं का प्रधान होता है, लेकिन हातु मुंडा कई आट-दस गाओं को मिला कर एक प्रधान होता है, उसे हातु मुंडा कहते हैं, ठी को किली कहते है है इनके जो बासा है वो मुंदारी है तो मुंड़ा बासा आप kan 하는 तो यह मुंदारीlara. अनके तो हार के बात करेंगे सरहुल कर्मा सोराइ अ Пока अआयूजित किया ज़ता है और अ किँध आ पता होगा जैणकंतर रोगा का एक्जाम हुआ था 2017 में जाड़कंद रवगा के एक्जाम में दो बार ये कोश्चिन पुशा गया कि बुरुपर्व मुंडा जंजाती के दोरा कब मनाया जाती है तो बुरुपर्व को दिसंबर के महिने में मनाया जाता है सरहुल कर्मा सौरा इनके तोहार है और बुरुपर्व को दिसंबर के महिने में मनाया जाता है तो इसे आप लोग याद रखिए ठीक है मुंडा जंजाती के बात करेंगे आप देखते हैं बिभा के परकार तो मैंने आपको कहा कि बिभा के कई परकार होते हैं राजी खुसी बिभा राजी खुसी बिभा क्या होता है तो देखिए नाम से ही पता चल रहा है राजी खुसी खुसी राजी होके बिभा कर रही है तो वर बदू की इच्छ से जो बिभा होती है उसे राजी खुसी बिभा कहते है यानि खुसी खुसी राजी होके बिभा कर हैं तो लड़के को जब लड़की पसंद आ जाती है और लड़की विभा के लिए मना कर देती है आप लोग ऐसा ना करें ठीक है कि आप लोग भी ऐसा करना शुरू करते हरन विभा क्या होता है कि लड़के के द्वारा जब कोई लड़की पसंद आ जाती है और लड़की विभा से मना करती है तो लड़की को उठाके लेके चला जाता है और विभा कर लेता है उसे कहते हैं हरन विभा तो किर्पिया आप लोग ऐसा ना करें, कहीं ऐसा ना बोले कि सर ने हमें बताया है, बिवा करना है, तो क्या करना है, लड़की को उठा के ले के जाना है, और बिवा कर लेना है, कहीं ऐसा नहीं करना है, दीगा, उसे कहते हैं हरन बिवा, तो राजी खुसी बिवा और हरन बि की सेबा की जाती है यानि लड़की जो है वो लड़के के घर में रहती है और उसके घरवालों की सेबा करती है और उसके बाद इनका विभा होता है उसे कहते है सेबा विभा पहले सेबा करती है लड़की उसके बाद विभा होता है तो सेबा विभा हाट विभा क्या होता है हा ठीक है तो उसे कहते है हट वीपा हट ठीक है चलिए आगे देखते हैं आर्थिक विबस्ता की बात करेंगे तो मुंडा जंजात्नी के लोग ज्यादा क्रिशी करते हैं और पशुपालन करते हैं सौराय पर्व की बात करेंगे, तो पसु पुजा के लिए ये पर्व आयुजित कियाता है, पसु पुजा के लिए सौराय पर्व को मनाया जाता है, अब ये कोशन भी इंपोर्टेंट है, सौराय पर्व, सौराय पर्व में किस चीज की पुजा कियाती है, तो पसु पुजा, जाड़कन दरोगा के एक्जाम में भी ये कोश्चन भी पूछा गया है मुंडाओं की भूमी जो है वो तीन प्रकार की भूमी होती है पंकु हमेशा उपज देने वाली भूमी नागरा ओसत उपज देने वाली भूमी और खिलसी बालोयक भूमी मुंडाओं के द्वारा तीन प्रकार की भूमी होती है जिसमें मैंने आपको कदा का कि मुंडा जो लोग होते हैं वो जदातर क्रिशी करते हैं ग्रिशी करने के लिए उनको भूमी के माटनेंगрах जिसमें ज्यादा पैदावार होगी जिसमें मध्यम पैदावार नहीं होगे बंजर गालता है। तो तीन तरगे के भूमिजत होते हैं ठीक है। धार्मी प्यवस्ता की बात करेंगे प्रमुख देवदा कौन है सिंग बोंगा और सिंग बोंगा को सूरी के समान माना जाता है मुंडाओं के प्रमुख देवदा सिंग बोंगा ग्राम देवदा को हातु बोंगा कहते हैं पूजा की जाती है उसे सारना कहा जाता है तो इतने चीजे हम लोग आज देखे हैं आज हम लोग जारकन के दो जंजातियों के बारे में देखे पहर्य जंजाति और मुंडा जंजाति इन दो जंजातियों को मिलाकर अब तक हम लोग जारकन के 14 जंजातियों के बारे में देख चुके हैं तो इसी तरीके से आप लोग डेली क्लास को करते रहें डेली हम लोग जारकन के दो जंजातियों के बारे में देख करें मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अब देखलें थैंक यू टेक क्यार बाई बाई